हेलो दोस्तो मुस्तफात हेल्पिंग एंड में आपका स्वागत है दोस्तो अगर आपने अभी तक बहुत चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाबर्ट सब्सक्राइब करिए बेल आइकॉन प्रेस कर लिए जिससे आपको वीडियो रेगिलरली मिलती रहे ठीके दोस्त चले वीडियो को फटाबर स्टाट करते हैं और देखते हैं आज की फस्त प्र फाइल समेशन डेट है 28th मार्च मेडिकल 15th मार्च बाइमेटरी 22nd मार्च फाइल रिवीड ओन 24th मार्च प्राइए 18th एप्रील को नाव वेटिंग फॉर मैं पास्पोर्ट तो इस्टम्ट अल समेशन डेट है 16th मार्च मेडिकल अफ्रांट 23rd मार्च प्राइए 18th एप्रील को सेम डे रिवीव एंड प्र की प्रेइंग यू और विल रिसीव प्र सून चले गाई जब उनकी जीसी की टाइम लाइन देखते हैं कन्फरमेशन ओफ ऑनलाइन अप्रिकेशन ट्रास्मेश नजब टौल तो आलाइए प्र एंड रिसीव टोडे आफ्र वेंट टाइम लाइन इस दो डॉप अलॉप लॉंग साइब आप्रेइंग जीसी की ताम लाइन देखते हैं कन्फरमेशन ओफ ऑनलाइन एंवा तकॉबर ट्वेंशन ओं सब्राइए अंप्रूइशन लेटर अप्रिल 18 औरिजने पास्पोर्ट रिक्वेस्ट आई है अप्रिल 18 को तो गॉरिचुलेशन अब देखते हैं नेक्स ताम लाइन अप्लाइन अप्लाइन एस व्यूज़ प्रिश पर शिक्स मन्द दॉटर सेल्फ अप्लाइन ताम लाइन श्रीज नमर है W308457 File submission date है 9th March Biometric 14th March Medical offer on 21st March and PPRI है 18th April को Timeline for child Application 9th March No Biometric Needed Medical request raised by IRCC on 18th April उसके बाद guys उन्होंने question पुछा है Is it required for 6 month old daughter? So उनका answer है yes 6 month की daughter को भी physical examination होगा यानि के medical होगा और उसमें कुछ होगा नहीं आपको जाना है सिर्फ और doctor होगे वो उनका सिर्फ physical examination करेंगे बाद में finish ये process रहेगा 5 to 10 minute का और उनका medical done ठीक है? मगर medical तो होगा ही ओके? So congratulations अभी PPR बहुत ही कम आ रहे है So जितने मेरे पास आ रहा है मैं उतने आपसे share कर रहा हूँ So ये थे आज के कुछ PPR मिलते हैं next video में SNPPR के साथ तब तक के लिए Bye-bye और चैनल को subscribe कर देना और अगर कुछ भी problem है आपको तो नीचे description box में मैंने मेरी insta ID की link रखिए आईए follow करिए और आपके doubts में से share करिए मैं definitely उनसका answer दूँगा ठीक है चलिए Bye-bye